जय हिंद साथियों, आज का जो क्लास होगा साथियों वह रहेगा यूरोपियों का आगमन, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास रहेगा साथियों, आप वीडियो स्किप ना कीजिएगा, शुरू से अंत तक देखिएगा, ठीक है। यूरोपियों का आगमन जितना भी सवाल होगा एक क्लास में कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो वीडियो स्किप ना कीजिएगा, दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। और आप टेलीग्राम में नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम में जुड़ जाइए, क्योंकि पीडीएफ आपको टेलीग्राम में जितना भी क्लास मैंने लिया है वह आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, ठीक है। तो यूरोपीय आगमन का ये पहला सवाल है। देखिए पहला सवाल क्या है साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है साथियों। सवाल है वह पुर्तगाली कौन था, वह पुर्तगाली कौन था साथियों जिसने गोवा पर अधिकार किया था? तो अल्फांसो डी अल्बुकर्क था, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कौन था साथियों, वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर क्या किया था, अधिकार किया था? तो Alfonso de Albuquerque correct answer हो जाएगा, ठीक है साथियों। जितना भी सवाल होगा साथियों इस चैप्टर का टोटल कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा। आगे नेक्स्ट सवाल है साथियों, नेक्स्ट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। सवाल है साथियों कि भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल कौन था? बहुत ही इंपॉर्टेंट साथियों, यह क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, रिपीटेड सवाल है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान से रखिएगा इस चैप्टर को, ठीक है। इससे बहुत ही सवाल पूछे जाते हैं कि पूछा है भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला जो गवर्नर जनरल था वो कौन था? तो वॉरेन हेस्टिंग था, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। जितना भी सवाल होगा साथियों कंप्लीट कर दिया जाएगा, इसलिए वीडियो स्किप ना कीजिएगा, दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। देखिए आगे सवाल है, आगे सवाल है साथियों, किस यूरोपीय ने भारत में सबसे पहला अपना व्यापार फैलाया और प्रभावित किया? तो पुर्तगाली ने किया, करेक्ट हो जाएगा। आगे है वर्ष चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा भारत में कहाँ उतरा था? वर्ष चौदह सौ अंठानवे में साथियों वास्को डी गामा जो था वो भारत में कहाँ पे उतरा था? तो कालीकट में उतरा था, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे नेक्स्ट है, नेक्स्ट सवाल है कि वास्को डी गामा कहाँ रहने वाला था? वास्को डी गामा जो था वो रहने कहाँ का रहने वाला था साथियों? तो वह पुर्तगाल का रहने वाला था, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है वह अंग्रेज, वह अंग्रेज जिसने सम्राट जहांगीर के दरबार में आकर भेंट किया तो कौन था वो? सर टॉमस रो था। वो क्या किया, वो जहांगीर के दरवाजे में आ, दरबार में आकर उसने क्या उसका भेंट किया, ठीक है। तो कौन था? सर टॉमस रो, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है गोवा, गोवा दमन और दीव का उपनिवेशीकरण मूलतः किया गया तो किसने किया? तो पुर्तगालियों द्वारा किया गया, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, अल्बुकर्क ने गोवा को 1510 में किससे छीना? तो बीजापुर के सुल्तान से छीना गया, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत तक समुद्री मार्ग की खोज की गई तो किसने की थी? तो पुर्तगालियों द्वारा किया गया था खोज, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है ब्रिटिशियों ने भारत में सूरत में अपनी पहला फैक्ट्री स्थापित करने की अनुमति किससे प्राप्त की थी? तो जहांगीर से प्राप्त की थी, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? तो वास्को डी गामा ने समुद्री मार्ग की खोज की थी, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे है तृतीय कर्नाटक युद्ध एंग्लो फ्रेंच संघर्ष की समाप्ति किस संधि से हुई है? तो पेरिस की संधि से हुई है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, पुर्तगाली व्यापारिक कंपनी के भारत आगमन का सर्वप्रमुख उद्देश्य था, तो क्या था? काली मिर्च व अन्य मसालों के व्यापार पर अधिक एकाधिकार प्राप्त करना, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है साथियों। आगे है, जब 17 मई चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा कालीकट में उतरा तो किसने उसका स्वागत किया था? तो कालीकट कोझिकोड के राजा जोमरी ने किया था, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। किसने किया था? तो जमोरी ने, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, पुर्तगालियों ने भारत में सर्वप्रथम कहाँ फैक्ट्री स्थापित किया था? तो कालीकट के स्थान में प्रथम जो हुआ क्या था, सर्वप्रथम फैक्ट्री स्थापित किया था पुर्तगालियों ने, ठीक है, भारत में कालीकट के जगह पे। आगे है साथियों, 1717 ईस्वी में भारत से मुगल सम्राट में अंग्रेजों की ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार पर विशेष अधिकार प्रदान करने का फरमान जारी किया, तो किसने किया? तो फरूख फर्रुख सियर ने किया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, ब्रिटिश के साथ वैसिन की संधि पेशवा में से किसने की थी? तो बाजीराव ने किया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, ईस्ट इंडिया कंपनी के नेतृत्व में रॉबर्ट क्लाइव का उत्तराधिकारी कौन था? तो हेस्टिंग्स था, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, किस पुर्तगाली गवर्नर ने नीले पानी की नीति ब्लू वाटर पॉलिसी अपनाई थी? तो फ्रांसिस्को की डी अल्मीडा ने अपनाई थी, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, किसे भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है? तो अल्फांसो डी अल्बुकर्क को कहा जाता है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अल्बुकर्क ने बाजी अल्बुकर्क ने बीजापुर के किस सुल्तान से गोवा को छीना था साथियों? तो यूसुफ आदिल शाह से छीना था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम गवर्नर भारत में कौन हुआ था? तो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, किस अंग्रेज ने पुर्तगालियों को सोली स्वाली के स्थान पर हराया था? तो थॉमस बेस्ट, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है, प्रथम कर्नाटक युद्ध में कौन सा तात्कालिक कारण था? अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसी जहाजों का अधिग्रहण, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, किसे जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था? तो हॉकिंस को, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, उस क्षेत्र की पहचान करें जहां यूरोपीय वासियों को सर्वोत्तम सेरा और अफीम प्राप्त होता है, तो बिहार में, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में 1612 में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित किया था? तो सूरत में, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, जिस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी की दीवानी प्रदान की थी वह वहाँ था, कहाँ था? तो शाह आलम द्वितीय, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, बंगाल की फैक्ट्रियों में एक जो पुर्तगाली द्वारा स्थापित था वो क्या था? हुगली नदी के किनारे स्थापित किया गया था फैक्ट्री, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक द्वीप पर निर्मित भारत का बड़ा नगर है तो क्या है? मुंबई जो है वो बड़ा नगर है। आगे है, भारत में तंबाकू के प्रचलन का श्रेय जो है वो किसे दिया जाता है? तो पुर्तगालियों को दिया जाता है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, अठारहवीं सदी में भारत लड़े गए युद्धों का सही कला क्रम जो है वो कौन सा है? तो पहला है अंबर युद्ध, प्लासी युद्ध, फिर है चिड़ावास युद्ध, फिर है बक्सर युद्ध। ठीक है, पहला क्या है? पहला है अंबर युद्ध, फिर दूसरा है प्लासी, फिर तीसरा है चाडीवास और चौथा है साथियों बक्सर का युद्ध। आगे है, भारत में फ्रांसीसियों ने अपना सबसे पहला कारखाना कहाँ लगवाया था? तो सूरत में लगवाया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, भारत में पहली मुद्रण मशीन की स्थापना किसने की थी? तो पुर्तगालियों ने की थी, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पुर्तगाली उपनिवेशों गोवा, दमन और दीव को किस वर्ष जन आंदोलन के बल पर भारत सरकार ने भारतीय गणराज्य में विलय किया था? तो 1961 में करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पुर्तगालियों की पहली फैक्ट्री कालीकट पंद्रह सौ ईस्वी में किसने स्थापित किया? तो पेड्रो अल्वारेज कैब्रल ने किया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, भारत में भारतीय वस्त्रों को प्रमुख निर्यात की वस्तु बनाने का श्रेय किसे है? तो फ्रांसीसियों को है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, डचों को भारतीय व्यापार से अलग करने में कौन सा सफल रहे? तो अंग्रेज जो है वो सफल रहे। आगे है, वह कौन सा निर्णायक युद्ध था जिसमें अंग्रेजों ने डचों को हरा दिया, जिस कारण डचों की भारत में चुनौती खत्म हो गई? तो बेदरा का युद्ध सत्रह सौ उनसठ ईस्वी करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, डचों ने अपनी पहली जो फैक्ट्री 1605 में कहाँ स्थापित किया था? तो मछलीपट्टनम में करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, सकरी और आगरा पहुँचने वाला पहला अंग्रेज व्यापार जो था वो कौन था? तो राप फीच करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन किसने किया था? तो मर्चेंट एडवर्स साहिस व्यापारियों के नाम से जाने वाला लंदन के कुछ व्यापारियों ने किया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, 31 दिसंबर 1600 को किसने एक रॉयल चार्टर राजकीय अधिकार पत्र जारी कर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को पूर्व देशों के साथ व्यापार करने का एकमात्र अधिकार दिया? तो रानी एलिजाबेथ ने दिया, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रथम गवर्नर कौन था? तो टॉमस स्माइथ था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कैप्टन विलियम्स हॉकिंस किस जहाज से भारत पहुँचा था? तो हेक्टर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस मुगल बादशाह ने 6 फरवरी 1613 को एक फरमान जारी का अंग्रेजों को सूरत में एक अस्थायी कोठी खोलने का अनुमति दी? तो जहांगीर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, कौन इंग्लैंड के सम्राट जॉम्स रा, जॉम्स का राजदूत बनकर 1615 में मुगल बादशाह जहांगीर के दरबार में अजमेर पहुंचा? तो सर टॉमस रो पहुंचा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, 1661 में पुर्तगाल के राजा अपनी बहन कैथरीन कैथरीन बेगाराज की शादी इंग्लैंड के राजा चार्ल्स से की। इस उपलक्ष्य में उसने कौन सा भारतीय द्वीप चार्ल्स को दहेज के रूप में दिया? तो मुंबई दिया, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, ईटरलोप्स थे तो क्या थे? अनधिकृत व्यापारियों के रूप में समुद्रित लूटे थे। आगे सवाल है साथियों, 1632 में गोलकुंड के किस सुल्तान ने अंग्रेजों के नाम सुनहला फरमान जारी 500 पगोडा वर्ष कर एवज में उन्हें गोलकुंड राज्य के बंदरगाहों के स्वतंत्रता पूर्वक व्यापार करने की अनुमति दी? तो अब्दुल्ला कुतुब कुतुब शाह ने दिया था। किसने दिया था सर? अब्दुल्ला कुतुब शाह ने अनुमति दिए थे, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है साथियों, आगे है सोलह में अंग्रेज फ्रांसिस डे ने कहाँ शासक से मुद्रा सॉरी मद्रास को पट्टे लिया और वहाँ एक किलाबंद कोठी बनवाई? तो चंदगिरी के राजा से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, अंग्रेजों ने पूर्व भारत में पहली बार उड़ीसा में महानदी के मुहाने डेल्टा पर हरिपुर, बालासोर एवं पिपली में फैक्ट्रियां कब स्थापित की? तो सोलह सौ तैंतीस ईस्वी में करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, शाहजहाँ के पुत्र एक एवं बंगाल के तत्कालीन सूबेदार शाह शुजा से ब्रिटिश कंपनी को निशान शाहजहां द्वारा जारी आदेश पत्र कब प्राप्त हुआ, जिसमें कंपनी को तीन हजार रुपया वार्षिक दर के बदले व्यापार का विशेष अधिकार मिला? तो सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, किसने 1680 में एक फरमान जारी कर अंग्रेजों पर चुंगी कर दो प्रतिशत से बढ़ाकर तीन साढ़े तीन प्रतिशत कर दिया? ठीक है, तो औरंगजेब ने कर दिया साथियों, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, किसने कर दिया? तो औरंगजेब ने कर दिया, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस बादशाह के आदेश पर मुगल सेना ने सोलह सौ छियासी ईस्वी में हुगली पर आक्रमण कर अंग्रेजों का निकाल दिया था, बाहर निकाला था? तो अंग्रेज औरंगजेब ने हुगली नदी पर आक्रमण कर अंग्रेजों को निकाल दिया था। ठीक है साथियों, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल रहेगा इस चैप्टर का। ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की ओर।
सवाल है, किस मुगल बादशाह ने अंग्रेज से वन बाय टू लाख रुपया मुआवजा के तौर पर वसूला था? तो औरंगजेब ने करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है साथियों, अंग्रेजों को सुतानी, कालीकाता एवं गोदीपुर नामक तीनों गांवों की जिम्मेदारी खोदने की अनुमति देने वाला बंगाल का सूबेदार था कौन? तो आजिम उस आजिम उसुसान करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे सवाल है साथियों, अंग्रेजों ने सुतातानी कोलकाता सॉरी साथियों कालीकाता एवं गोदीपुर की जिम्मेदारी किसने खरीदी थी? तो बारह सौ ईस्वा पूर्व में खरीदी गई थी, करेक्ट हो जाएगा। कि, सॉरी साथियों, कितने रुपए में खरीदी? तो बारह सौ रुपये में खरीदी गई थी। ठीक है साथियों, मिस्टेक। आगे सवाल है साथियों, भारत में ब्रिटिश उपनिवेश के दौरान नए शहरों का प्रादुर्भाव कलकत्ता, जो अब कोलकाता है, उन प्रथम शहरों में से एक था। कौन से गोवा कौन से गांवों से मिलकर कलकत्ता शहर बना था? तो सुतानी, कालिकाता, गोविंदपुर करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, किसके द्वारा जारी फरमान को अंग्रेज और्म के और्म ने बंगाल में ब्रिटिश व्यापार का मैना काटी बनाया था? तो फर्रुख सियार द्वारा जारी किया गया था फरमान, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, बंगाल में अंग्रेजों की कंपनी के बारे में किसने कहा था? यह एक कुस्त या नीच झग झगड़ालू लोगों और बेईमान व्यापारियों की कंपनी है। तो इस्ताती खां करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, फ्रांसिस मार्टिन की वाजिबपुर के सुल्तान सिकंदर आल्दी शाह ने अधीनस्थ वलीकोडपुर के मुस्लिम सूबेदार शेर खां लोदी पांडुचेरी नामक एक छोटा गांव प्राप्त किया। मार्टिन ने पांडुचेरी का विकास किसके रूप में किया था? तो पांडिचेरी के रूप में किया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है साथियों, फ्रांसीसियों को चंद्रनगर बस्ती किसने भेंट की? तो इब्राहिम खान ने, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है, मुगल बादशाह ने किसे नवाब की पदवी प्रदान किया? तो डुप्ले करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पांडिचेरी के गवर्नर जनरल बनने के पूर्व डुप्ले कहाँ का गवर्नर नियुक्त किया? तो चंद्रनगर का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, डुप्ले के बाद पांडिचेरी का गवर्नर जनरल कौन था? तो गोडेहू करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, कौन सा युद्ध निर्णायक युद्ध था जिसमें फ्रांसीसी हार गए और अंग्रेज की सर्वोच्चतम स्थापित हो गया? तो वांडीवास युद्ध 1760 करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, कौन सा युद्ध यूरोपीय आंदोलन फ्रांसीसियों द्वारा विस्तार से नहीं था, विस्तार नहीं था? तो द्वितीय कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ उनचास से चौवन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, प्रथम कर्नाटक युद्ध की समाप्ति किस संधि से हुई है? तो एला सापेल की संधि करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, गोडेहू की संधि या पांडिचेरी की संधि सत्रह सौ चौवन की कौन सा युद्ध समाप्त हुआ था? तो द्वितीय कर्नाटक युद्ध समाप्त हुआ था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है वाडी वास के युद्ध 1760 अंग्रेज का नेतृत्व किसने किया था? तो सर I could correct हो जाएगा। नेक्स्ट है कर्नाटक का तृतीय युद्ध किस संधि के फलस्वरूप समाप्त हुआ? तो पेरिस की संधि करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है फ्रांस की सरकार ने किस वर्ष भारत स्थिति फ्रांसीसी बस्तियों का अधिकार भारत सरकार को सौंप दिया था? तो उन्नीस सौ चौवन में सौंप दिया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है इतिहासकार माकले के अनुसार वह पहला व्यक्ति कौन था जिसने पहली बार अनुभव किया कि मुगल साम्राज्य के खंडहरों पर एक यूरोपीय साम्राज्य बनाया जा सकता है? तो डुप्ले करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट साथियों, यूरोपियों ने कौन सा एक स्वतंत्र पूर्वक भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आए थे? तो फ्रांसीसी जो है वह सबसे अंत में आए थे। आगे है साथियों, भारत का बादशाह उस समय कौन सा ब्रिटेन की ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी? तो अकबर करेक्ट हो जाएगा, अकबर ने स्थापना की थी। आगे है नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस भारत सॉरी अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस बाद भी भारत का कौन सा भाग पुर्तगाल के अधीन बना था? तो गोवा पुर्तगाल के अधीन बना था, ठीक है। आगे है साथियों, लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत का कौन सा बादशाह था? तो अकबर था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है और अंतिम सवाल है इस चैप्टर का सवाल है, वाडीवास के युद्ध 1760 में जो हुआ था वो ब्रिटिश और फ्रेंच के ने हराया, ब्रिटिश ने फ्रेंच को हराया था, ठीक है साथियों। तो यूरोपीय आगमन टोटल सवाल नवासी सवाल था, ठीक है साथियों, उनासी सवाल, सॉरी साथियों उनासी सवाल था, ठीक है। सो कंप्लीट हो गया, कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए जय।